Hello guys, welcome back to this channel. So guys, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप अपने Poco M6 Pro 5G phone में फ़ोन का जो control centre है उसे किस तरीके से चेंज करें। अभी तक आपके फ़ोन में जो control centre है या फिर जो status bar है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से शो हो रहा होगा, जो कि गाइस यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को पसंद नहीं आता है। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन का ये जो control centre है या फिर status bar है इसे चेंज करके यहाँ पर कुछ इस तरीके का कैसे करें। आज के इस वीडियो में आप लोग को इसे चेंज करके कुछ इस तरीके का करके दिखाने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और नॉलेजफुल होने वाला है। सो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल नोटिफिकेशन पे आल पर प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस, आपको यहाँ पर control centre को चेंज करने के लिए सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना होगा। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली से कुछ इस तरीके से इस फ़ोन की जो सेटिंग है वो मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली से स्वाइप करके थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा नोटिफिकेशन एंड control centre का, तो आपको ये जो ऑप्शन है इस पर एक बार क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर नोटिफिकेशन और जो control centre होते हैं उससे रिलेटेड जितनी भी सेटिंग होगी वो शो होने लग जाएगी। तो यहाँ पर आपको स्वाइप करके नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन होगा control centre स्टाइल का, तो आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर सिंपली से कुछ इस तरीके से दो ऑप्शन होंगे। पहला तो ओल्ड वर्जन का होगा, नीचे आपको एक न्यू वर्जन का ऑप्शन मिलेगा। तो आपके फ़ोन में ओल्ड वर्जन पे सिलेक्ट होगा तो आपको सिंपली से जो न्यू वर्जन है उस पर एक बार क्लिक कर देना है। आप जैसे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जैसे यहाँ पर आपके control centre को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से आपका जो न्यू control centre है वो आपके फ़ोन में चेंज होके आ जाएगा और आप यहाँ पर जो न्यू control centre है उसका यूज़ भी कर पाओगे। और इसके साथ साथ अगर आपको कभी इसे चेंज करके पहले जैसा करना है तो आपको सेम सेटिंग करना है, ओल्ड वर्जन पे एक बार क्लिक करना है, आपका जो control centre है वो पहले जैसा भी हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो गाइस कुछ इसी तरीके से आप भी अपने फ़ोन में कर सकते हो। Thanks for watching.